हलो वाटसब गाईज तो सुरू करते हैं आज की वीडियो आज की वीडियो माँ आपको दिखाने वाला हूँ 15 अंची की टॉप जो की बीटा 4 की है जो की आपके सामने रखी हुई है आपको देने वाला हूँ इसके बारे में रिवीव जो की इसमें स्पीकर पड़ा हुआ है चाली की बात करें तो काफी ही हैवी लगा रखी है जो की अगर बेस भी अगर तकड़ा करके चलाते हैं तो इसमें यह हिलेगी नहीं जो की जाली की आवाज नहीं करेगी जो आती है अलग से बाइबरेट करती है तो यह काफी मस जिसमें जाली दे रखी है बागें आप दे रखा है बीटा फोर का चो कि आप देख सकते कुछ उबरा हुआ है इस टाइप से इसमें बीटा फोर की ब्रेंडिंग दे रखी अपनी कंपनी की और जाली के अंदर इन्हों दे रखा है फॉर्म ताकि अंदर दश्ट वगेरा ना जाए अच्छी प्रटेक्ट करें अंदर इ स्पीकर पड़े हुँ है एक यहां पर में टेंस हो जाएगी और कुछ इसका साइट से इन्होंने इस पर बोडी की इस टाइप से ब्रेंडिंग दे रखी है बीटा फोर की जो कि बहुत ही सांदार लोग देती है कि हां लगता है बीटा फोर की हम टॉप चला रहे हैं जो कि बहुत ही अलग सी एक फील प्रटेक्ट करवाता है कि हां इस टाइप से बीटा फोर लिखा हुआ है जिससे की जे विल बगेरा में लिखा होता है और कह सकते हैं कि हां यह कॉपी नहीं क्योंकि यह कंपनी से ही बॉडी मेड है क्योंकि इसमें बीटा फोर की ब्रेंडिंग प्रेंडिंग दे रखी है जो कि लिखा हुआ है बाकि आपको यहां पर एक हैंडल देखने के मिल लाएगा चोकी उन्होंने दे रखा है यह तो हाल होगा यह दे रखा है बाकि किसी किसी बड़ी में प्लास्टिक का आता हुआ है और इस टाइप से इसका कुछ साइड विल लुक है आप देख सकते हैं तो चलिएगा इस तो इसके बैक की बात कर लेता हूँ कि जिस टाइप से उन्होंने ब्रेंडिंग दे रखी है बीटा फोर की जो की कनेक्शन प्लेट है जिसमें आपने एक फीकॉन लगा के इसको इन्पुट दे सकते हैं अपनी एम से कुछ इ कंपनी की जो की एक देखने में लगता है यहां ओर्जनल टॉप चला रहे हैं हम बीटा फोर की तो चलिए गाई तहां तो दिखाने बादा हूँ चेक करके कि कैसा का इसका सावंड कॉलिटी रहती है तो चलिए गाईस बने रही हैं आपको देखने वालों देखता हूँ आगे कैसे क्या इसकी साउंड कॉल्टी रहती है देखिए हूँ क्या हैूँ क्यार देखता हाँ क्या जढता हूँ झाज जड … झाल झाल